हलो गाइज, वेलकम टू अचेव आईएस, मैं नीम इस आयूश मेठिय, एस वीडियो में हम 14 मार्च 2020 के दा हिंदू एटोरियल आनलेसेस करेंगे, सेटरडे का न्यूस्पेपर आज, तो हमारे एक पीज में एटोरियल आज, बाकी में ग्राउंड रिपोर्ट आए, चलिए, शूर करते हैं हमारे पहले आर्टिकल से, प्रोफिपल ओवर प्रोफिट, कमर्शल इंट्रेस्ट शूड नोट बी अलाओड, तो ओवर्राइड अफोर्ट, तो डील विद दी पेंडेमिक, पेंडेमिक, करोना वारेस के बात हो रही है, किस तरीके से IPL होने जा रहा था, ओ और दिली सरकार ने हाली में मोल्स को, स्कूल्स को, पबलिक गैधरिंग्स को बंद किया है, वैसे ही IPL पे अब बेन लगाने की बात की जा रही है, इस साल, और कोशिश है कि IPL हो भी तो ओडियन्स ना हो उसमें, और जो गैधरिंग्स हैं, उनको कम से कम करने की कोशिश की चा रही है, आर्टिकल में यह है, आपको एक प्राइशन में आप एक दूसरों के साथ मिलते हो रहते हो, और बेसिकली इस पेंडेमिक के टाइम में, जितनी आपको रिमोटनेस चाहिए, जितना आपको दूरी बनाय रखना है, उससे तो लाखो, जो है यह दूर है ठीक है समझे मेरी बात आपको कहा जा रहा है कि आप घर में रहो घर में रहे के काम करो जबकि स्पोर्ट्स और सेलिब्रेशन ऐसे इवेंट्स में हजर लोगों की संख्य होती है जहां पर वाइरस के बढ़ने के काफी ज़्यदा चांचेज हैं COVID-19 जैसे जैसे बढ़ता जा रहा है चाइना से फिर एशिया के पार्ट्स में फिर यूरोप में फिर अमेरिका में यूएसे के प्रेसिडेंट डॉनलाल ट्रम ने हाली में डिसिजिन लिया कि यूरोप से वो सारा जो आरा जाना है सब कैंसल कर देंगे जो लोग है यूरोप म और यह वो दोनों एक तरीके से पब्लिक हेल्थ को खत्रा देती है वीड़ बार्ड वाले जो इलाके हैं उनमें इसके ठीट की काफी ज़्यादा चांसेज है और डेक्ति होंगे रंश जिस तरीके से दोड़ते हैं बॉलर जिस तरीके से जो है बॉलिंग कराते हैं मुसल को stretch करते हैं आपको लगता होगा कि काफी ज्यादा यह toughness इंके पास इंको क्या जो है गोर्ना वारस होगा लेकिन ऐसा नहीं है जो भी immunity sport person के पास है इसका मतलब यह तो नहीं है क्यों को वारस नहीं होगा तो यह बात क्यों कहीं जा रही है क्योंकि देखो sports और festivities में यहां पर जो celebrities हैं जो sports persons हैं उनको भी coronavirus होने की संभावना है क्योंकि fans होते हैं cheering करते हैं swapping करते हैं और भाई यह तो बात होगी चलो sports की आपने जो places of worship होते है devotees जो पूजा करने वाले एक जिगए खटे होते हैं वो अपनी दुनिया में खुजाते हैं situation का तो sports का जो grand theater है लोग आते हैं पब्लिक के places में public spaces में यह एक हां एक खुशी देता है लोगों को लेकिन COVID-19 अगर तरीके से भड़ता जा रहा है तो फिर जो है social distancing और public event का cancellation बहुत ज़रूरी है sports administrators globally globally इन्होंने tournaments cold off कर दिये हैं इंडिया में लेकिन आब बात अलग है IPL की जैसे गर्मियों में आपको आम चाहिए होता है वैसे IPL भी आपको चाहिए ही होता है पहले इसका जो schedule है वो अब अब मार्स 29 में किया गया date को shift किया गया basically जो है इसकी जो date भी shift करने के बाद की जा रही है हाला कि basis है ने 2020 तो postpone कर दिया IPL की बात हो लेकिन audience मतला हो इसमें audience मतला हो इवेंट जो ऐसे की ऐसे रहे और जो है आप टेली कास्ट इसको कर दो IPL हमारा domestic tournament है international flavor है इसका विजेश्चे लोग आते हमारे लोग आते वर्ल्ड के क्रिकेट प्लेयर्स है वो आते तो यहाँ पर basically यहाँ यह जो बोड है इसको extend लेना ही पड़ेगा और जरुद के साबसे काम करना ही पड़ेगा हो सके तो IPL को बंद कर देना चाहिए अगर जरुद पड़े तो क्योंकि देखो हेल्स सेक्टर हमारा पहले ही 100% capacity से काम कर रहा है और ओवर वर्क जो है उस पर काफी ज़्यादा प्रभाव पड़ जाएगा फैंस होटल जाएंगे होटल घूमेंगे जो फिर वो काफी ज़्यादा धिक्कत आएंगी और दुनिया से लोग आएंगे अब देखो हमने ऐसे तो वीजा कैंसल कर दिया हमने जितने भी देश है सबसे वीजा कैंसल कर दिया चाहें नेपाल बागलदेश को इसा भी देश हो भारत में नहीं आ सकता जो लोग ओल्रेडी हैं भारत में उनको भेज दिया जाएगा उनको जो हैसा नहीं कि साथ की साथ उनका वीजा कैंसल कर रखोगे आपको पता अगर क्रिकेटर कहां रुखेंगे ग्राउंड में तो सोएंगे नहीं स्टेडियम में तो सोएंगे नहीं होटल में होटल में वहाँ पर लोग रहते हैं वहाँ पर ओटोग्राफ मांगेंगे कई चीज़े होती हैं तो किसी को भी हो जाए तो वल्लरेब पूरी तरीके से प्राइम मिनिस्टर के साथ मिलके सीज को रोकने कोशिश करने चाहिए मिन्स्टर फेल्थ और फेमिली वेल्फियर ने नोट भी किया था कि मास्ट जो गैदरिंग से इनको अवोइड करना चाहिए और पॉसिबली पॉस्ट पॉन करना चाहिए जब तक यह डिसीज का स्प्रेड रुक नहीं जाता आई पील्थ 47,500 क्रोड की वेल्यूइशन इस वज़े से इतना दिमाग लगाया जा रहा है काफी पैसा आता है लेकिन सेटिजन की हेल्थ ज़रूरी है ना भहिया पैसा रजी में ज़रूरी होता तो फिजिजन सेटिजन का हेल्थ वेल्फर ज़रूरी है पॉब्लिक इंट्रेस्ट हमेशा जो है प्रॉफिट माइडनेस पे हमेशा टर्म करने चाहिए अब क्यूशन क्या आता है कि पब्लिक इंट्रेस्ट शुड ओल्वेश ट्रम प्रॉफिट माइडनेस माल लो आपके जी एस फॉर में क्यूशन आ गया एथिक्स में अब इसमें आपको आप कन्फूश हो जाओगे कि इसमें हम क्या लिखें क्योंकि यह में में क्या लिखते है में में कि सिर्फ इससे लिख देंगे कि पब्लिक इंट्रेस्ट शुड ओल्वेश ट्रम प्रॉफिट माइडनेस कमेंट तब आप सोचोगे कि किस न्यूश पर अधारित है किस न्यूश पर बेस्ट है कोई क्या लिखे कोई क्या लिखा लेकिन अगर आपने दाहिंदू आटिकल पढ़ा हो तो आपको यह एक्जामपल याद आ जाएगा स्पोर्ट्स वाला कि कोविड-19 के समय हमने स्पोर्ट्स इसने वर्डिक्ट दी देखो गुदुचेरी है मारी पुदुचेरी में आपका लिटिनेंट गवर्नर है जो कि आपके सेंटर के द्वारा पॉइंट होते हैं जो कि प्रसिडेंट का कंट्रोर उस पर रहता ऑजो कि Central Government का आप ऐसे मालो तरीके से जो है उनके ही आदमी ठीक और पूर्टिजेनर में चुना होते हैं तो वहाँ पे इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव भी हैं तो दोनों में टेसल होना तो सोभावी क्या क्योंकि भाई हुआ क्या कि पहले केस आया जिसमें मदरास हाई कोट ने बेसिकली एक सिंगल जस्ते उन्होंने कहा कि जो गवर् पहते हैं कि नह ! कर सकते हैं कि कर सकते हैं यह जो है डैंटुदे ऐड्मिस्टेशं पर इंट्रफेर अब बात है कि करना चाहिए और नहीं काँशल मेंस्टर्स की बात मानेगा लेकिन यूनियन ट्रेटरी स्पर जप झाज़ए की टेनल की टेरिटरी है उस पे गौर्णर है उसका जैदाख होगा बजाएक कि उलेक्टर chỉ hayon का मामला जा सकता है सुप्रीम कोड़ देख देखते है किस तरीके से काम होता है तो ये ये conflict पूरा इन पे चल रहा है कि लिटिनिंट गवर्णर के पास जो डे-टु-डे इंटरफरेंस है कि नहीं है अब दिल्ली देख लो ना दिल्ली में भी किस तरीके से लेटेंस गवर्णर के पास कितनी पावर है कि नहीं तो यूजिन ट्रीटरी में जो गवर्नरों के पास ज़्यादा पावर होती है और स्टेट में कम होती है ऐसा मद्रस हाई कोड कर डिविजन बेंच का कहना है यह कहते उन्होंने पिछले वाले जच के उडर को क्वेश्ट कर दिया देखो डायस्पोरा की कफ ज़्यादा बात हो रही और मुझे लगता है कि इस पर क्यूशन आ सकता है डायस्पोरा क्या होता डायस्पोरा मतलब भारत के लोग अगर अमेरिका जाके रह रहे तो वह इंडियन डायस्पोरा होगे यूके में रहे तो इंडियन डायस्पोरा एक करोड़ पिचेतर लाख लोग सबसे जो लाइज दैस्पोरा भारत का और रेमिटेंस दुनिया में सबसे ज्यादा आता है भारत को 78 billion dollars का यह global migration report 2020 कि अब global migration report कौन नहीं का आलता है मुझे comment box में लिखके बताओ global migration report के अनुसार 78.billion highest है मारे तो डैस्पोरा इतना हमारा influential है for example Trump अभी आए ट्रम्प ने अमदाबाद में आके से कहा कि जो इंडियन जो अमेरिकन्स हैं जो अमेरिका में जो इंडियन्स रह रहे हैं वो काफी ज़्याद स्पेक्टूटल एर्रों काफी तारियफ की उन्होंने और आप देखोगे कि मोदी जी जब गए ट्रम्प के होस्टन में जो कारेकरम हुआ था हाउडी मोदी और जो भी हुआ था उसमें उन्होंने कहा था कि अपके बार ट्रम्प सरकार और बेसिकली ट्रम्प को इन्होंने पूरा सपोर्ट दिया था तो यह क्या करना चाहते हैं यह डियोस्पोरा को टार्गेट किया जा रहा है मतलब अब मैं आपको बताता हूँ यूएस में एक परसेंट लोग होंगे करीब एक के करीब लोग होंगे जो इंडियन्स होंगे फिर ट्रम्प इतना क्यों एहमदाबाद आगे कश्ट उठा के किवल एक परसेंट लोगों को प्रभावित करने कोशिश कर रहे है क्योंकि पिछली बार जब चुना हुआ था जब इंडियन अमेरिकंस ने के वल 70 या 80 परसेंट टोक ते जिन्होंने हिल्यारी को वोट दिया था बाकी 10 से 15 के बीच में जो ट्रम को वोट दिया थे शाइचाटरा परसेंट गे जो इतना ज्यादा जो वोट शिफ्ट हुआ है क्लिंटन की तरफ उसको लाना चाहते है वह अब इतना ज्यादा फाइदां को मिलेगा नहीं फिर भी वोट तो आएंगी मैजुरीटी भड़ेगी तो कुल मिलाके यहां पर वोटर बेस को जो इंफुलेंस करना चाहते हैं तो ट्रम के सामने इंडियन अमेरिकन्स की इंपोटेंस है अब इसका फायदम कैसे उठा सकते हैं यह डैस्पोरा डिप्लोमेसी में आता है भा पढ़ने से पहले पावर बता देता हूं तो टायस्पोरा जो मारे देश में सब पूरी दुनिया में सब ज़्यादा डाटा लिख सकते हो लाग्ज़ डैस्पोरा किसका है भारत का लाज़ रेमिटेंस इसका है भारत का पॉलिटिक्स में काफ़ी ज़दा आवेर रहते इं डैस्पोरा हमारे भाहर है वो कोशिश करते हैं प्र भारत का जो कल्चर रवु रिप्रेजंट करने कोशिश करते हैं तो र स्प्राश्व करते है को बहुंता थे तो ले कphones पावशिअ है कि मैं अर्टिक्र झदेंगे लेकिन लिमिट्स्ब से शुरू करता थे प्रॉमिस ऑफ डिएस्पोरा डूल पावर इस बेज़ डॉन सर्टें फॉल्टी प्रमेशेज और इस नेसेसरी और टाइमली देट गवर्मेंट रिएनलाइसे देखा जाना चाहिए कि वास्तों में क्या इतनी पावर इनकी रहती है यहां पर तीन-चार कारण बताए जा रहे हैं तो पहले शुरू करते हैं पहला है ट्रांसबुलिटी और वोट्स ट्रम्प यहां पर एमदाबाद में आके इंडियन अमेरिकन्स को अच्छा बता रहे हैं वोस्टन में कारेकरा मुगत अमेरिका में वहां पर भी उन्होंने इ इलेक्शन हुए थे जब वहां के लीडर से उन्होंने काफी ज़्यादा प्राइमनिस्टर के साथ मिलके रेली की थी और सपोर्ट भी दिया था उन्होंने चुला वहार गया वह चुना वहार गये नितान्यू की मैं बात करूं तो नितान्यूने मैजूरिटी नहीं ली उस नहीं है यह लिमिट है ट्रांसफरेबिलिटी ओफ वोट्स कि इंडियन कम्मुनिटी है है लेकिन इतनी लार्ज इनफ नहीं है कि वो डिफ्रेंट पैदा कर सके वोटिंग पैटर्न में दूसरी बात अब होता कहा है देख मैं बताऊं कि आप क्या कर सकते हो कि आप जब भी लिमिट लिखो आंसर में तो पहला जब आप लिखो ट्रांसफरेबिलिटी ओ वोट्स उसमें सब पोइंट बनाके लिख सकते हो रीजन पहला रीजन की लार्ज नहीं है दूसरा जो पॉपुलेशन रेली में आती है मालो ट्रम की रेली में आ भी गई तो जरूरी थोड़ी जो कंसर्वेटिव पाड़ी थी उन्होंने वहां के जो इंडीयंस को इंफूरेंस करने why सब यह जीए में फिर जो हैसी चीजे देखी गई कुछ इंडिन जादा है लेकिन ट्रांस वहां भी नहीं दिखा गया ट्रांस वोट्स एलेक्शन में आप देखा जाना है किस तरीके से ट्रॉम्प जो है होस्टन में गए हमदाबान में गए कितना यहां पर फाइदा उनको निकलता है ठीक है मैंन को रिप्रेजेंट नहीं करते हैं दूसरा लिमिट यहां पर है कि पॉलिटिकली एक्टिव जो मेंबर से हमारे इंडियन डायस्पूरा के यह जरूरी नहीं है कि इंडिन गवर्मेंट के एक्शन को सपोर्ट करते हो मालों मोदी जी गए होस्टन में ट्रम को कर दिया सपोर हम तो एक बल लीमिट हैं हमारी बोलने की सरकार के खिलाफ लेकिन यह जो है कि कुछ भी बोल सकते हैं तो बैसिकली काफी पॉलिटिकल आवेर रहते हैं तो थोड़ी की इंडिन गवर्मेंट को सपोर्ट करें जैसे कि आप देख सकते हैं कि हाली में कुछ एक्जामपल वह लाए थे प्रमिला जैपाल ने लाया था और कई सारे एक्जामपल हमने देखा जैसे कमला हैरीस जो की फॉर्मर प्रेशिडेंशिल कंडेंटर थी यानि प्रेशिडेंट का चुनाओ इन्होंने लड़ने कोशिश लड़े थे इन्होंने यह गवर्मेंट को यार वोर्ट तो दे नहीं रहे इंडियन अमेरिकास उनको छोड़ो इनके ने ना स्कीम लाओ इनकी ना बात करो ना इनको जाके वहां पर रेली करो ऐसा नहीं होना चाहिए फोकस और डैस्पोरा पर रहना चाहिए लेकिन बालेटरल रिलेशन में फैक्टर बनना नहीं चा है लेकिन एक डिप्लोमेसी में इनको बहुत बड़ा जो शिफ्ट है वह मत होनी दो इसका एक्जामपल आप देख सकते हैं उन्हें सताबवन में उन लोग समा में जवाना नेरू ने कहा था कि जो हमारे लोग बाहर चले गए हैं उनके उनकी चिंता है हमें और वह जिन्हो इंटरफेरेंस वह नहीं करना चाहेंगे तो जवाना नेरू ने पूल तरीक से थन अपना लिया था समझ रहे हो यह नहीं करना चाहिए यह भी नहीं करना चाहिए क्योंकि जो आगे-आगे सरकार है उन्होंने इतना क्लोड़ ब्लड नहीं अपनाया और डाइस्पोरा को थ यहां पर आ जाए इसमें जुट जाए डैसपरक्सा तो गलत हो जाता है और नए अंगल जुट जाता है ठीक है क्योंकि अभी देखो यूएस में इलेक्शन हुए ब्रिटिश ब्रिटिश ब्रिटिन में भी अभी जो है हमको किटिसाइस किया गया कि इंडिया जो है यहां इंफ्लॉएंस करने कोशिश कर रहा है यहां पर रोल जो है नहीं भा रहा है पॉलिटिक्स में इंफ्लॉएंस कर रा हैं यहां आप कह सकते हो कि सबसे मुझे interesting Andre influential point लगा जो चोथी limit आप कह सकते हो कि आप जबी भी वहाँ जा जा के विदेशों में जब अपने political leader माल लो मोदी जी गई UK में US हैं और जबी भी जाके Indian Americans Indian जो Americans को सब कहते हैं वहाँ पे या UK में जो Indians हैं उनको संबाधित करते हैं उनको बार बार जो याद दिलाते हैं ति आप Indian हो कि आप क्योंकि देखो ऐसा होता है न तो हेट जो है वह काफी ज़्यदा बढ़ जाती है वह ऐसी घटनाए देखने को मिली है जहां पर इंडियन्स पर काफी अटेक होएं क्योंकि वह एशियन है इंडियन ओरीजिन के हैं तो रेसिस्ट भावना यहां पर पनप जाती है अगर यह आपर ये लोग इंडियन ओरिजिन के थे लेकिन करने कुषा खरते हैं कि अधरी करते हैं भारत की लोगों क मिलाने कोशिश करते हैं जिन Your प्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप् जो भी हो घीता गुपीनाथ हो कोई भी वो अपने किसी भी तरीके से जो ऑर रेपारत करें भारत के के लिएक्षामत्री दुथे प्रधोर के साइटी है लेकिन उनकी पॉलिटिक्स पर धकल आज़ी इंजिनेरिंग हो चाहे वो साइंस हो चाहे वो टेक्नलोजी हो कोई भी हो किसी भी डिसिप्लेन जित्री सारी सब्जेक्ट्स हैं सम्में ओर ओर ओल जो अगर कोई युनिवर्सिटी बेस्ट परफॉर्म करके चलती है तो सो जो रैंक आई उनमें भारत की थी नहीं समझ रहे हो इंडियन इस्टीट ओफ टेक्नलोजी जो बॉम्बे हैं वो 152 रैंक पर थी दिल्ली आईटी 180 पर थी और इंडियन इस्टीट ओफ साइंस बैंगलोर 184 पर थी ऐसा क्यों हमारी उनिवर्सिटी इतनी रैंक क्यों नहीं लापा रही और आप देखो कि पांच जो है प्राइवेट है तो प्राइवेट उनिवर्सिटी इतना टॉप कर रही है और भारत की प्राइवेट उनिवर्सिटी छोड़ो जो गवर्मेंट के द्वारा फंडेड है वह हंडेड में भी नहीं है पारी क्यों इंडिपेंडेंडेंस इंडेफरेंस बाहर बाहर जो और देश यह जडर कोई भी इंटर से नहीं है किन डिबेसर में कोई छोटी हैं तो फंटेसर्च जोती पूलेटिकल इंटरस नहीं है रिषै करेंटेस्टी में 마스크 में इंडिपेंदज्टी उनिफिकेंट्स अब ऐब लेते हैं तो प्रोफेशर स्टुडेंट जो है वो अपना चूज कर सकते हैं चाहे वो किसी भी कल्चर के हो किसी भी एकनोमिक रखते हो चाहे कोई भी पॉलिटिकल रखते हो एक फाइदा दूसरा टैलेंट को अट्रेंट करते हैं वो प्रोफेशर को ऐसे लेते हैं जो काफी talented हो जिनका outstanding ability हो पढ़ाने की और बच्चों को भी वह लेते हैं जो outstanding हो meritious और brightest हो हाँ आप यह कह सकते हैं कि जो बच्चे हैं वो कहां जाएगी कुछ बच्चे हैं जो यह team admission ले सकते हैं लेकिन बाकी के जो इंजिनिर हो कहां जाए तो उनकी उनके career पर effect पढ़ता है क्योंकि सरकार जो जारा धान आएटी में लगा रहे हैं वो लग बात है लेकिन still आएटी और जो आप institutions देखेंगे बड़े बड़े चाहिए वो आएएम सो यह सारे जो है brightest students लेते हैं जन्रेट यह knowledge generate करते हैं और basically तीसरा फायदा यह कि publication को incentivize कर सकते हैं और research करने कोशिश करते हैं कि लोग publish करें यहां पर research हो यहां पर और फायदा यह हैं कि critical thinking यह भढ़ाते हैं debate यह करते हैं writing abilities students में बढ़ाते हैं students को encourage करते हैं कि वो आके अपने professors को ही challenge करें उनकी subject में जो उनकी दिमाग में जो अभी चीजे भरी गई है उनको ही challenge करें कि क्या चीज सही है क्यूशन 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 इस दी बिगलिंग अव इटलीचन्स तो जो पैड़ागोगी पैड़ागोगी मतलब जो teaching teaching तो पैड़ागोगी जो teaching का field है basically यह champion graduates बनाते हैं य बच्चे वह आज बड़े-बड़े स्थानों में बड़े-बड़े positions में और वह वापत जाकी को पैसा देते हैं डोनेशन देते हैं तो आप देख सकते हो Harvard के पास इन डोनेशन की मजचे 40 billion dollar है 2019 में तो यह चीज हम भी कर सकते लेकिन हमारे पास जो बहुत कम पैसा इसका आ सो अंडर में हैं 152 पर हमारी रेंकिंग थी मैंने बताए आपको आई टी बॉंबे के 152 पर थी आई टी बॉंबे की चाइना की अकर मैं बात करू तो चाइना में सिंग्रियों युनिवसीटि यूश एशोला पर थी पैंकिंकिंग उनवरिस पर थी फुडान उनवसीटी च चाइना ने बहुत पैसा लागा है चाइना की इंविशिटीज ने इन्होंने बहुत पैसा लागा है इन्होंने वर्ल्ड क्लास इंविशिटीज बनाने की पूरी ठान ली थी भारत के पास पैसा नहीं है भारत सरकार के पास रिसोर्सेस नहीं है जितने की चाइना के पास है तो ही लिमिटेशन है भारत सरकार की और लेकिन हम यह कर सकते हैं कि पैसा नहीं भी दे सरकार तो इंटफरेंस रोक सकती है पॉलिटिकल इंटफरेंस है को जो नेता है बड़े-बड़े जो अमीर लोग हैं वो क्या करते हैं अपने बच्चों को डोनिशन देके डिमिशन दिल हैं कि यहां पर जो बीस इंस्टिशन ओफ एमिनेंस चुनेंगी बीस भारत सरकार जिनको ब्यूर्य कैसी से मुक्त कर देगी और उनको वर्ल्ड रेंकिंग बढ़ा निकोशिश करेंगी बीस ऐसे चुने जाएंगे अब देखो कौन से चुनते हैं लेकिन इंडिया को अब में बहुत आगे चलना है चाइना जैसी देश जिसमें इतना ऑथरिटरीन है जहां पर सरकार की हाथ सरकार की पहुंच सरकार की पावर हर जगे तक है वहां बगर अगर एस उनिटी स्टोप रेंक ला रहे हैं तो भारत इसको हम डेमोक्रेटिक बोलते हैं जो लोकतांत्रिक सबसे बड़ा जो लोकतांत्रिक जो देश है वो नहीं कर सकता के चेंज ला सकता है हमारा जो इंडिया का डेमोक्रेटिक और जो करेक्टर है कंटेस्टेट करेक्टर वो इवलुशनरी चेंज ला सकता है लेकिन लोंग टरम वीजन और सेल्फ लेश लीडरिशिप हमको चाह है यहां पर इतना ज़्यादा इनको सपोर्ट नहीं किया जाता है युनिवसिटीज को जितना करना चाहिए ठीक है आला कि गवर्मेंट के फोर्ट मैंने आपको बता दिए इंस्टीट ऑफ एमिनेंट चुनेगी बीस और और भी कोई फोर्ट सो आप अपने आंसर में डाल सकत आपको मैंने देव दिया कौन सी रेंग तो गाइस यहीं मारी वीडियो थेक्स वर्चिंग जहीं गुर्ट ब्लेश